आप सभी को मेरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में कक्षा आठवीं की J C E R T math का प्रश्नावली छः दशमलव एक हम लोग देखने वाले हैं। इसमें प्रश्न संख्या एक को और प्रश्न संख्या दो को और प्रश्न संख्या तीन को इसी वीडियो में हम कंप्लीट कर देंगे। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको कहीं डाउट रह जाता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, हम रिप्लाई देने की प्रयास पूरा करेंगे। तो चलिए छः पॉइंट एक का पहला क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम लोग दूसरा क्वेश्चन, उसके बाद तीसरा क्वेश्चन। तो चलिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। यहाँ पर सबसे पहले हम क्वेश्चन यहाँ उतार लिए हैं ताकि आपका समय बर्बाद ना हो। सबसे पहले क्वेश्चन कहा गया है कि निम्नलिखित व्यंजक के संख्यात्मक गुणांक लिखिए। ये एग्जाम में एट क्लास के एग्जाम में एकदम कंफर्म है कि ये पूछता ही पूछता है, यानी एक नंबर का एकदम समझ लीजिए। यानी ये जो क्वेश्चन है ना आपका, आपका वी वी आई क्वेश्चन हो गया, एक नंबर का पूछता ही तो पूछता है। इसका इसमें क्या पूछा है, संख्यात्मक गुणांक। पहले चीज़ों का संख्या, संख्यात्मक गुणांक का मतलब क्या होता है। यहाँ पर एक संख्या ले लीजिए, जैसे हम यहाँ एक चर पद, चर, चर पद ले लिए हैं एक्स। एक्स का संख्यात्मक गुणांक, संख्यात्मक गुणांक का मतलब होता है संख्या। किसी भी चार पद में क्या होगा, संख्या गुना होगा। चार पद में क्या होगा, संख्या गुना होगा। तो इस एक्स में देखिए यहाँ कौन सा संख्या गुना है, ये एक्स है। अगर इसको ऐसे करके मॉडिफाई करके लिखेंगे तो एक एक्स, एक एक्स लिखाएगा। यहाँ भी एक एक्स है और यहाँ भी एक एक्स है, लेकिन इसमें संख्यात्मक गुणांक क्या है, एक छुपा है, एक क्या है, छुपा है। तो संख्यात्मक गुणांक क्या हो गया, संख्यात्मक गुणांक बराबर कितना हो गया, एक। क्योंकि इसमें एक दिखता नहीं है, एक आपको अपने से पहचानना पड़ेगा क्योंकि ये छुपा हुआ रहता है। तो इसका संख्यात्मक गुणांक कितना हो गया, एक हो गया। अब यही वाला इस तरह से रहेगा माइनस एक्स में, तो देखो एक्स के पीछे तो एक होता है, एक छुपा है, और ये माइनस है तो माइनस एक, तो एक्स का संख्यात्मक गुणांक माइनस एक हो जाएगा। बस इसी तरह से करना है सेम क्वेश्चन को सब में। देखना कि एक्स वाई का संख्यात्मक गुणांक, तो लिखेंगे संख्यात्मक गुणांक बराबर संख्यात्मक गुणांक, संख्यात्मक गुणांक कितना हो जाएगा, एक्स वाई का संख्यात्मक गुणांक, एक्स वाई के पीछे में कुछ नहीं तो क्या है, एक है, तो संख्यात्मक गुणांक बराबर क्या हो गया, एक, और ये मेरा क्या हो गया, मेरा आंसर हो गया। इसी प्रकार से सेकंड क्वेश्चन को देखेंगे, इसमें पूछ रहा है थ्री एक्स वाई का, इसमें संख्यात्मक गुणांक, संख्यात्मक गुणांक किसका संख्यात्मक गुणांक, थ्री एक्स वाई का, थ्री एक्स वाई का संख्यात्मक गुणांक कितना हो जाएगा, थ्री, क्योंकि ये एक्स वाई यानी चार पद में देखना कौन सा संख्या गुना हुआ है, तो इसमें तीन गुना हुआ है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, तीन आपका आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देख के बताइए, ये आपका चर पद एक्स है, है ना, एक्स है, इसमें कौन सा संख्या गुना हुआ है, माइनस तीन बटे चार, माइनस तीन बटे चार, तो संख्यात्मक गुणांक बराबर क्या हो जाएगा, माइनस तीन बटे चार। संख्यात्मक गुणांक आप अपने से लिख लीजिएगा, ये है ना, तो माइनस तीन बटे चार आपका शॉर्टकट बता रहे हैं। अब ये देखिए, ये डी नंबर का क्वेश्चन है, ए बी डी ये है, ये सी यहाँ पर उतारे हैं ना, कंफ्यूज मत हो जाएगा।
अब देखिए सी नंबर का हिसाब में थ्री एक्स वाई में, ये थ्री एक्स वाई में ये क्वेश्चन बी नंबर में भी थ्री एक्स वाई, सी नंबर में भी थ्री एक्स वाई, ये क्वेश्चन थोड़ा डाउट है, अलग अलग से लिखा गया था। अच्छा कोई दिक्कत नहीं, ये भी क्या होगा थ्री, आपका ये आंसर हो जाएगा क्योंकि संख्यात्मक गुणांक पूछा है। अब इसमें देखिए माइनस बारह एक्स स्क्वायर में ये आपका क्या है, एक्स स्क्वायर चर पद है, चर पद में जो संख्या गुना रहता है उसी को बोलते हैं संख्यात्मक गुणांक। तो इसमें माइनस बारह गुना है, तो माइनस बारह एक्स स्क्वायर का संख्यात्मक गुणांक बराबर, संख्यात्मक गुणांक बराबर क्या हो जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा, क्योंकि यही माइनस बारह जो है ना चर पद में ये गुना हुआ है। अब ये देखिए सात एक्स वाई में सात एक्स वाई और तीन एक्स वाई वाला सेम टू सेम है, इसका संख्यात्मक गुणांक कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, क्योंकि यही एक संख्या से गुना हुआ है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर एक को कंप्लीट करेंगे। इसी प्रकार से हम लोग दूसरा क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन को भी हम यहाँ उतार के रखें। देखिए दूसरा क्वेश्चन कहा है कि निम्न को एक पद, द्विपद और त्रिपद वर्गीकृत कीजिए। वर्गीकृत मतलब होता है बांटिए, कौन वाला एक, एक पदी है, कौन वाला द्विपद है और कौन वाला त्रिपद है। एक पदी मतलब कोई भी चर और अचर जो पद रहता है वो अकेले रहता है। अकेले कहने का सेंस मतलब वो किसी के साथ जुड़ा घटा नहीं रहता है, वह अकेले रहता है। यहाँ देख सकते हैं, यहाँ दो गो चर और अचर है, ये दोनों क्या है, इसमें घटा है। एक चर यहाँ हो गया और एक चर यहाँ हो गया अचर, तो क्या हो जाएगा, एक पद ही हो जाएगा, यानी एक पद में है, अकेले है तो एक पद, और दो गोटे रहेगा तो दो पद। आप ध्यान से देखिए, यहाँ एक पद है और यहाँ पर एक पद, तो ये कितना पद हो जाएगा, दो पद, तो ये वाला क्या हो जाएगा, ये द्विपदी हो जाएगा, द्विपद, द्विपदी है। आपका आंसर हो गया, आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। अब इसमें ध्यान से देखिए थ्री एक्स वाई में ये यहाँ से यहाँ तक अकेले है, ना किसी के साथ जुड़ा है ना किसी के साथ घटा है, अकेले है, तो क्या हो जाएगा, एक पदी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक पदी हो जाएगा, ये एक पदी हो जाएगा। क्यों आप लोग बोलेंगे सर ये थ्री है एक पद, एक्स स्क्वायर है दो पद, एक्स वाई है तीन पद, तो इसमें तीन पद होगा ना, यानी त्रिपदी होगा ना। बाबू त्रिपदी नहीं होगा क्योंकि ये गुणांक में है, जब जोड़ और घटा में रहता है, देखिए यहाँ पर घटा में था तो इसको दो भागों में विभाजित कर दिया, एक भाग इधर एक भाग इधर, एक पद एक पद द्विपदी हो गया। अब इसमें देखिए एक पद इधर है एक पद इधर है और बीच में क्या है, जोड़ है, तो ये द्विपदी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, द्विपदी हो जाएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा, काम खत्म हो गया। ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, ये भी आपका आंसर हो गया। अब डी नंबर में देखिए बारह माइनस टू पी, ये भी दो पद में है और बीच में माइनस एक पद एक पद द्विपद, तो ये भी क्या होगा, द्विपदी होगा। क्या होगा, द्विपदी। अब थर्ड वाला देखिए, लास्ट वाला minus three y square, minus three y square देखो ये तो अकेले है ना, तो माइनस थ्री वाई अकेले है तो एक पदी होगा। क्या होगा, एक पदी आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से एफ नंबर ध्यान से देखिए, एक दो तीन, यहाँ बीच में प्लस चिन्ह विभाजित कर रहा है और माइनस चिन्ह, तो एक पदी द्विपदी त्रिपदी, तो ये क्या हो जाएगा, त्रिपदी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, त्रिपदी, यही आपका आंसर हो जाएगा।
अब ये भी देखिए, ये भी अकेले में है क्योंकि यहाँ बीच में कुछ नहीं तो गुना है, यहाँ बीच में कुछ नहीं क्या है, गुना में। जोड़ और घटा रहता है तो उसे विभाजित दो भागों में तीन भागों में करता है, और गुना रहता है तो वह अकेले रहता है। तो यह क्या हो जाएगा, एक पदी, क्या हो जाएगा, एक पदी हो जाएगा। ये आपका आंसर हो गया। अब ये देखिए यहाँ से ये माइनस में दो हम विभाजित किया, ट्वेल्व और वन, एक पद एक पद द्विपद, तो ये क्या हो जाएगा, द्विपदी हो जाएगा। क्या पदी हो जाएगा, द्विपदी हो जाएगा। और ये ध्यान से देखिए एल एम और माइनस वन है, माइनस वन, एक पदी दो पदी तीन पदी, तो ये क्या हो जाएगा, त्रिपदी हो जाएगा। चीज़ें को समझ में आ रहा है तो ये सर बोलिएगा कमेंट करके कि सर बहुत बढ़िया समझ में आया। आप देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा को देखते हैं। ये लास्ट जे नंबर का क्वेश्चन आप लोग कमेंट करके बताइएगा ये कौन सा पदी होगा, ये कमेंट बॉक्स में अपने से बनाइएगा क्योंकि चीज़ें को आप समझ गए होंगे तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा। अब तीसरा नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, सबसे लास्ट क्वेश्चन जो है तीसरा नंबर क्वेश्चन कहा है कि निम्नलिखित में कौन कौन से असमान सॉरी समान पद है। ये क्या है, समान पद है। समान पद का मतलब होता है एक जैसे पद। एक जैसे पद को क्या बोलते हैं, समान पद बोलते हैं। एक जैसे पद को समान पद कहते हैं, समान पद कहते हैं, समान पद कहते हैं। चीज़ें को समझ रहे हैं ना, एक जैसा पद रहेगा। अब यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ को दे दिया ऑप्शन में, कौन कौन सा ऐसा पद है जो समान है। ध्यान से देखिए इसमें एक्स है, फर्स्ट वाला ऑप्शन में क्या है, एक्स है। और ऐसा कौन कौन सा ऑप्शन है जिसमें एक्स लगा है, ये देखिए ऑप्शन सी में भी है, और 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 खोजिए, इसमें तो एक्स नहीं है, इसमें भी एक्स है, ऑप्शन ई में भी, इसमें तो एक्स वाई जेड तीनों है। ओनली एक जैसा पद होना चाहिए, जैसे इसमें एक्स था तो खोजना है कि किसमें किसमें केवल एक्स है, ओ ओ और इसमें एच नंबर में है, तो लिखेंगे समान पद ऑप्शन ए, ए मतलब एक हो गया, और एक ऑप्शन सी, और एक ऑप्शन ई, और एक ऑप्शन एच, समान पद है, समान पद है। यही आपका क्या हो गया आंसर। ये तो सब अलग अलग है, इसमें एक्स वाई है, इसमें एक्स स्क्वायर है, इसमें एक्स स्क्वायर वाई है, इसमें एक्स वाई जेड है, ये तो अलग अलग है यानी असमान है। समान पद वाला छांट के लिख दिए, है कि नहीं। बहुत ही ईजी है। उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को आप बहुत अच्छी तरह से समझ रहे होंगे। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा ताकि आपका दोस्त भी इजी से इजी भाषा में चीज़ें को समझ सके। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।